और काफी दूनों से हम तयारी कर रहे थे और यह सोच के तयारी कर रहे थे कि तमाम जो political parties हैं, चाहे वो Congress है, National Conference है, अपनी party है, यह PC है, सब जो है meetings कर रहे हैं, तो हमने अपना program बनाया था कि हम यहाँ एक youth का convention करेंगे, पहले तो हमने कई बार कोशिश की, कि हमें बाहर कहीं space केस मिले इनको लेटर भी लिखा डीसी साहब को यूथ कन्वेंशन के लिए इस से बहुत पहले और उसका कोई हमें जवाब नी मिला उसकुद कोविड ज्यादा था भी नहीं तो उसके बाद जब हमने देखा सब पार्टी कर रही हैं तो उसमें नैशनल कॉंफरेंस ने भी य स्रीनेगर आये थे जो उनको ना सिर्व रोका गया बलकि उनकी पिटाई भी की गई देवाय राफ टाप उनके कपड़े भी फार दे गए कहीं पर उनके मोबाइल छीने गए कहीं को उनको ठाने के अंदर बंद भी किया जैसे आरिफ लाइगुरू भी बंद है तो इस तरह से हमें कुछ समझ नहीं आया है कि यह क्या वज़ा है आज भी अनत्राग में उमर साब का जलसा है कल उनका बारा मुला में था उसके इलावा अपनी पार्टी का परसों कोई ज्वाइनिंग थी उनके घर में जड़ी बल में जलसा था इसी तरह पीसी का जलसा इसी तरह हैं जहां गंगाए लाशे बही फ़ही हजारत की ताद बताद के समझती है कि है कि यकायत क्या हो गया कि रात को नों ने कोई चिटी बेजी थी जो हमने मौनिंग में टेलिविजन पे देखा तो हमने काकस वाकस देख लिए तो उसमें कोई चिथी थी कि भई उसमें लिखा गया था कि क्योंकि यह हमारा अपना गरा इसमें तो पर्मिशन के जुरू थी थी इन विव आप दे रिपोर्ट रसीज़ प्रेंटेंटर प्लीस रेनगा एंड कोविट-19 रिस्रिक्शिंद इन प्लेस इस हेरवाइ और दैट इसकेडूल यूथ कॉंफरेंट इस नॉट अलाओ तो पीडिप के लिए कोविट क्यों है तो हमें लगता है कि जो इनका नेरेटिव है जो बीजी पी का नेरेटिव है जो उस नेरेटिव को चैलेंज करता है क्योंकि ये पूरी दुनिया में पूरे मुल्क के अंदर बताते हैं जो मुख कश्मीर में सब ठीक ठाक है और हम उस नेरेटिव को चैलेंज करते हैं हम बताते हैं लोगों को कि जो मुख कश्मीर में कुछ भी ठीक ठाक नहीं है यहां सबसे बड़ा जो टार्गेट होता है वो नौजवान होता है आज मिनुने नौजवानों को टार्गेट किया क्योंकि एक यूथ मीटिंग थी यूथ इंट्रेक्शन था जिसमें नौजवानों को जेल नौजवानों को यूए पिये नौजवानों को नोक्रियों से न जो पीडीपी की एक जो हम जम्होरी स्पेस को हम ऑक्पाय करते हैं, यह नहीं चाहते हैं कि नौजवान उसमें आ जाए, क्यूंकि यह चाहते हैं नौजवान जो है, वो बेहाल और बदिल होके, वो तश्दुद का रास्ता इक्तियार करें, जिसमें इनके लिए उसको मारना असान हो जाता है, जैसे हमने हदर्पोरा में देखा, उससे पहले वो जो शाहिद लड़का था, आर्विनी का उसका देखा, और आप यकीन नहीं करेंगे, यह जो इस किसमें के केसिज हैं, शाहिद जो लड़का उस दिन मारा गया, आज तक उसके गर्ब सरकार की तरफ से क कहना चाती हूं कि हमाड़े कुश्मीरियों के डियने में सरंडर नहीं है, और नहीं मेरे डियने में हैं, अगर यह सोचते हैं इस तरह दवा के, दमका के, हमें तंग करके, सबोटाज करके, हमारे लोगों को पीट के, जेलू में डालके, उनके कपड़े फाड़के, उनकी गाडियां तोड़ के ये हमें जो हैं हमारे होसले कम कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है मैं अपने नौजमानों को सलाम करना चाहती हूँ मैं उनकी बहुत शुक्र गुजार हूँ कि उन्होंने इतने मुश्किल हालात में